दोस्तों, खरमास के दौरान क्या हम शीतला सप्तमी का व्रत पहली बार कर सकते हैं अथवा नहीं? जैसा कि शीतला सप्तमी पर माता शीतला की पूजा की जाती है और हिंदू सनातन धर्म में माता शीतला का निवास नीम के पेड़ पर बताया जाता है, इसलिए नीम के पेड़ लगाने की, पूजन करने की, परिक्रमा करने की बहुत बड़ी महत्वता होती है। चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि पर व्रत करके अष्टमी पर पूजा किया जाता है। तो बहुत सारी बहनों का ये प्रश्न है कि क्या हम अपने घर पर नीम का पेड़ लगा सकते हैं अथवा नहीं? क्या शीतला सप्तमी का जब हम व्रत करते हैं तो उसके दौरान हमें नीम की पत्तियां खानी चाहिए अथवा नहीं? जैसे कि चैत्र मास में आयुर्वेद के अनुसार चैत्र मास में हर दिन नीम की कोपले खाने का विधान है। तो बहुत सारे लोग सुबह सवेरे निहार मुंह जो लाल रंग की कोपलें होती हैं मुलायम, उसको खाते हैं। तो क्या जब सप्तमी का व्रत करेंगे तो भी हमें कंटिन्यू उसको खाना चाहिए या व्रत के दौरान हमें नहीं खाना चाहिए? इस तरह के बहुत सारे सवाल आए हैं जो कि शीतला सप्तमी व्रत पूजा से भी संबंधित है कि दीपक हम नहीं जलाएंगे। जैसे शीतला सप्तमी में ठंडा दीपक लगाया जाता है, अग्नि का स्पर्श नहीं किया जाता है, तो कैसे हम माता की आरती करेंगे, कैसे पूजन करेंगे? और क्या शीतला माता की जो प्रतिमा होती है, फोटो होती है, उसके बगैर भी हम पूजा कर सकते हैं अथवा नहीं? और सप्तमी तिथि की शुरुआत कब हो रही है और सप्तमी तिथि समाप्त कब होगी? बहुत सारे इस तरह के प्रश्न आपके आए हैं। चलिए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं शीतला सप्तमी व्रत के बारे में। तो पहले आप जानिए कि शीतला सप्तमी का व्रत क्यों किया जाता है। सभी माताएं अपनी संतान की दीर्घ आयु, उत्तम स्वास्थ्य की कामना से इस व्रत को करती हैं और बहुत सारे परिवार में सभी महिलाएं करती हैं। बहुत सारे परिवार में जो घर की मुखिया होती हैं, बड़ी महिला, वो व्रत करती हैं। पूजा अर्चना में सहयोग सभी घर की महिलाएं करती हैं। अपने कुल परंपरा के अनुसार आपको इस व्रत को धारण करना चाहिए। पहला जो सवाल है कि क्या खरमास के दौरान हम ये शीतला सप्तमी का व्रत पहली बार कर सकते हैं अथवा नहीं? तो दोस्तों, यदि आप मेरी माने तो खरमास में कोई भी नया व्रत हम प्रारंभ नहीं कर सकते हैं। पूजा अर्चना आप अपने परिवार के साथ में शामिल हो सकते हैं, आप प्रार्थना कर सकते हैं, लेकिन व्रत की शुरुआत ना करें। खरमास समाप्त तेरह अप्रैल को हो रहा है। तेरह अप्रैल के बाद आप किसी भी व्रत पूजा कोई भी नया शुरू करना चाहते हैं, चाहे साप्ताहिक व्रत हो, वार्षिक व्रत हो, उसकी शुरुआत आप कर सकते हैं तेरह अप्रैल के बाद। उसके बाद से सारे शुभ मांगलिक कार्य प्रारंभ हो जाएंगे, तो आप इस तरह से शुरू कर सकते हैं।
अब अगला सवाल आया था कि शीतला सप्तमी में माता शीतला का वास माना जाता है नीम के पौधे में। हिंदू सनातन धर्म में प्रकृति की पूजा करने का भी विधान है, जैसे कि केले के पेड़ में भगवान विष्णु का वास माना जाता है, पीपल के पेड़ में भगवान विष्णु का वास माना जाता है, अन्य पेड़ पौधों में भी देवी देवताओं का वास माना जाता है, जो कि समय समय पर हम आपको बताते रहते हैं। माता लक्ष्मी का वास तुलसी में माना जाता है। उसी तरीके से शीतला माता का वास नीम के पेड़ पर बताया जाता है कि वास करती हैं, इसलिए नीम के पेड़ की बहुत बड़ी महत्वता पूजन अर्चन करने की होती है। नीम का पेड़ लोग लगाते भी हैं, तो आप इस दिन नीम के पेड़ की पूजा करें, लेकिन अपने घर में, जैसे कि बहुत सारी महिलाओं ने पूछा था, बहनों ने पूछा था कि हम अपने घर में लगाएं, तो देखिए नीम का पेड़ काफ़ी बड़ा होता है, दीर्घ आयु भी होता है, उससे हमारे पर्यावरण की शुद्धि भी होती है। नीम की पत्तियां औषधि का कार्य करती हैं। हमारे स्किन में किसी भी प्रकार का डिजीज़ हो जाता है तो नीम की पत्ती सबसे पहले बताई जाती है उसका क्वाथ पीने के लिए। उसके पत्ती की छाल जो होती है उसे घिस कर स्किन पर लगाने से कोई भी आपके फोड़े फुंसी हो उससे आपको छुटकारा मिलता है, ये आप सबको पता है। तो आप नीम का पेड़ सार्वजनिक स्थान पर लगाएं, वो आपके लिए पुण्यदायी भी है, हितकर भी है और आप वहाँ पर पूजा भी कर सकते हैं। घर में छोटा पौधा लगाने में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन जो हम पूजा अर्चना करते हैं जब तक उस पौधे की छांव में हम रहकर वो कार्य ना करें उसका प्रतिफल हमें नहीं मिलता। हम अपनी आंतरिक शांति के लिए, हम अपनी आत्मा की शांति के लिए कि हम अपने घर में छोटा सा पौधा गमले में हमने लगा लिया, पूजा कर रहे हैं, परिक्रमा कर रहे हैं, चाहे बट सावित्री की भी पूजा ऐसे बहुत सारे लोग घर पे लगा लेते हैं, लेकिन जो हमारी मान्यता है, जो हमारे ऋषि मुनियों ने बताया, उस पेड़ के नीचे उसकी छांव में बैठकर पूजा करने का महत्व तो अधिक होता है। तो अब आप अपने हिसाब से समझकर इस तरह से पेड़ पौधे सार्वजनिक स्थान पर लगाएं, जिससे औरों को भी उसका लाभ मिले। और अगला प्रश्न था कि हम जैसे कि चैत्र महीने में आयुर्वेद के अनुसार नीम की कोपल पत्तियां खाने का विधान है, जो हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, यानी कि आपकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। तो आप सप्तमी तिथि पर हम जैसे कि जिसकी पूजा करते हैं उसको हम नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, यानी कि नीम की पत्तियों को ना ही सप्तमी तिथि पर हमें खाना है और ना ही अष्टमी तिथि पर हमें खाना है। हम जल चढ़ाएंगे, परिक्रमा करेंगे, पूजन करेंगे, माता शीतला का वास उसमें होता है, इसलिए हम ये सारे कार्य करेंगे, लेकिन हम सेवन नहीं करेंगे, हम उस दिन उस चीज का त्याग करेंगे। बाकी दिन आप कर सकते हैं। बहुत सारी महिलाएं तो पूरे चार महीने तक नीम की पत्तियों का सेवन नहीं करती हैं। कारण क्या कि हम उसकी पूजा करते हैं, क्योंकि जो चैत्र मास से ये व्रत की शुरुआत होती है, श्रावण मास तक, आषाढ़ मास तक चलती है। हर जैसे कि ये चैत्र है, वैशाख है, आषाढ़ है, सावन है, इसमें कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि का व्रत किया जाता है हर महीने लगातार चार महीने तक। आप सबको पता है जो बहनें व्रत करती हैं उनको मालूम है। तो ये चार महीने नीम की पत्तियों का सेवन वो नहीं करती हैं। तो ये हमारे हिंदू सनातन धर्म में कुछ नियम बताए गए हैं, तो आप नियम का पालन करेंगे तो उसका आशीर्वाद, उसका जो आपको प्रतिफल होगा वो जल्द मिलेगा। अब आइए अगले अपने प्रश्न पर आते हैं कि शीतला माता की फोटो नहीं है। जैसे कि हर देवी देवता का अपना एक स्वरूप होता है, हम उसी स्वरूप को देखकर पूजा अर्चना करते हैं और अपना भाव व्यक्त करते हैं। पूजा अर्चना क्या है? भाव ही है, वो व्यक्त करते हैं। तो अब फोटो नहीं है तो हम कैसे करें? जैसे कि दोस्तों, माता शीतला कौन है? माँ दुर्गा का ही स्वरूप है। माँ दुर्गा में अनेक देवी देवताओं का वास माना जाता है। नौ अलग-अलग देवियां जो हम पूजते हैं उनमें से एक देवी शीतला माता भी हैं। तो आप माता दुर्गा की प्रतिमा रख सकते हो। आप जो नीम का पेड़ है उसमें माता शीतला का वास माना जाता है, इसीलिए पहले के जो हमारे बड़े बुजुर्ग थे वो सप्तमी की पूजा में नीम को जल जरूर देते थे, नीम की परिक्रमा करते थे। और आपके घर के आसपास में जो भी देवी का मंदिर है आप वहां पर जाकर जल चढ़ाकर पूजा अर्चना कर सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि हर जितने भी पूजा पाठ होते हैं हम सबकी प्रतिमा इकट्ठा करते जाएं और आपका पूजा मंदिर बहुत बड़ा सा हो जाए और फिर साल भर आप सोचें कि इसको हमें क्या करना है। ठीक है, तो आप माँ का स्वरूप अलग-अलग ज़रूर है, लेकिन सभी माताएं एक हैं। तो बस इस तरह से आप अपने घर पे ही माता दुर्गा में ही माँ शीतला का वास मानकर पूजा कर सकते हैं। आप अपने घर के आसपास के किसी भी मंदिर में किसी भी देवी की पूजा आप कर सकते हैं। माता शीतला का वास सब में माना जाता है। ये आपको क्लियर हो गया। अब अगला प्रश्न था कि ठंडा दीपक है तो वो कैसे हम पूजा करें, कैसे हम आरती करें। तो देखिए दोस्तों, भाव का ही हमारा सब पूजा पाठ कुछ भी है, आप अपने भाव से ही करते हो। तो आपको ठंडा दीपक यानी कि आटे का दीपक, उसमें बत्ती डालकर, उसमें आप तेल डालकर, हमारे लोगों के यहाँ तो तेल डाला जाता है, रख देते हैं। सिर्फ भाव हो गया कि हम पूजा में दीप प्रज्वलित कर रहे हैं। और उस दिन अग्नि का त्याग है। जब अग्नि पर पका भोजन हम नहीं करते हैं तो अग्नि का स्पर्श भी नहीं करते, इसलिए उस दिन पूजा में भी हम नहीं लगाते। तो आप ना ही धूप लगाएंगे ना ही दीप जलाएंगे, सिर्फ हम भाव से आरती, जैसे अब बहुत सारी बहनों ने पूछा था ना कि आरती, तो बस आरती आप गाएं, ताली बजाएं, घंटी की ध्वनि करें, इस तरह से भाव से हम आरती कर लेते हैं। अब माता शीतला के जो प्रिय पुष्प हैं, जैसे कि लाल रंग के पुष्प देवियों को अर्पित किए जाते हैं, तो आप लाल रंग के, सफेद रंग के कोई भी पुष्प अर्पित कर दें। नीम की टहनियां भी अर्पित की जाती हैं, तो उस दिन आप नीम की टहनी ना तोड़ें। जैसे शुरू में मैंने बताया कि नीम के पेड़ के परिक्रमा, पूजन, जल आदि कर सकते हैं, उन्हें हानि नहीं पहुंचाना है। तो आप इस बात का ध्यान रखें। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि इस दिन आपको अपने संतान के निमित्त जो हम व्रत रखते हैं, संतान क्या पूरे परिवार की दीर्घायु, सुख समृद्धि के लिए कोई भी हमें रोग व्याधि न सताए, इसलिए हम माता शीतला की पूजा करते हैं। तो अपने परिवार, अपने पुत्र संतान हो या फिर आपकी कन्या संतान, कोई भी संतान हो, उसके निमित्त आप व्रत कर सकते हैं। कई बहनों ने पूछा था कि मैम हमारी कन्या संतान है, यानी एक बेटी है, तो क्या हम व्रत कर सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल आप कर सकते हैं। संतान तो संतान है ना, हम उसकी परवरिश प्यार से करते हैं, हमारे हमारे घर में उनसे हमारा घर रोशन होता है, खुशियाँ आती हैं। तो आप चाहे कन्या संतान हो चाहे आपकी पुत्र संतान हो, आप दोनों के निमित्त व्रत करें, पूजा अर्चना करें, उनकी दीर्घायु के लिए माता शीतला से आपको प्रार्थना जरूर करनी है। ठीक है, तो इस तरह से आप सप्तमी तिथि का व्रत करें। अब आइए जानते हैं कि सप्तमी तिथि की शुरुआत कब हो रही है और कब होगी समाप्त, जिससे कि आपको व्रत करने में आसानी हो। लास्ट वीडियो में भी मैंने बताया था कि आप अपनी कुल परंपरा के अनुसार पूजा करेंगे, यानी कि जैसे हम अपनी बात करें तो हमारे यहाँ सप्तमी तिथि का व्रत किया जाता है जो कि एक अप्रैल को है, और अष्टमी तिथि में पूजा किया जाता है जो कि दो अप्रैल को है वर्ष 2024 में। तो अब सप्तमी तिथि की शुरुआत कब हो रही, कब समाप्त होगी, ये भी हम जान लेते हैं। तो देखिए, खरमास जैसे कि आपको मैंने बताया तेरह अप्रैल को खरमास समाप्त हो रहा है और इसी खरमास के बीच में ही ये हमारे चैत्र मास की पहली जो सप्तमी तिथि का व्रत शुरू करेंगे वो आने वाला है। सप्तमी तिथि की शुरुआत हो रही है इकतीस मार्च को 2024 में रात्रि नौ बज के तीस मिनट पर। सप्तमी तिथि समाप्त होगी एक अप्रैल को रात्रि नौ बज के नौ मिनट पर। तो सप्तमी तिथि में आप व्रत करें और दूसरे दिन यानी कि दो अप्रैल को आप पूजा करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने परिवार की सुख समृद्धि के लिए और उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए माता शीतला का व्रत करें, पूजा अर्चना करें। आगे वीडियो में हम आपको पूजा की सामग्री भी दिखाएंगे कि हमारे परिवार में, जैसे कि कई बहनों ने पूछा था कि ऐपन कैसे बनाते हैं, तो वो ऐपन वगैरह बनाकर थाली पूरा हम लगाकर प्रॉपर आपको दिखाने वाले हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता।